नमस्कार, INBCN NEWS के खास कार्यक्रम में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। nagpur के जानकीरमन अय्यर अपने असाधारण प्रतिभा नेटिंग करविंग आर्ट के लिए शहर के कला प्रेमियों से काफी सराहना बटोर रहे हैं। जी हाँ, बेकार समाचार पत्रों से सुंदर कलाकृतियां और मूर्तियां बनाने के अपने करविंग आर्ट के कौशल के लिए वे जाने जाते हैं। तो आज हम जानेंगे जानकीरमन के बारे में। चलिए। अय्यर ने बताया कि 2020 में कोविड 19 महामारी के दौरान उनके पास काफी खाली समय था, चूँकि उनके घर के आसपास के क्षेत्र को एक नियंत्रण क्षेत्र तब्दील किया गया था, इसलिए उनके पास अनगिनत समाचार पत्र की रद्दी जमा हो गई थी। अय्यर ने इस अवसर पर फायदा उठाया और समाचार पत्र की पट्टियों से स्पॉट और बाइंड जैसी सरल रचनाएं शुरू की। वह धीरे-धीरे हाथी, ऊंट जैसे जानवरों और भगवान बुद्ध और नटराज की मूर्तियां बनाने में आगे बढ़े। उनकी सबसे प्रशंसित कृतियों में भगवान तिरुपति बालाजी और राधा कृष्ण की नक्काशी शामिल है। राधा कृष्ण ये 6 फीट से बड़ी है, वहीं तिरुपति बालाजी की करविंग आर्ट ये 3 शेड में दिखाई देती है।
सर, ये paper, newspaper knitting and carving art ये नाम दिया है मैंने, क्योंकि लोगों ने पेपर में कई आर्ट किए हैं, लेकिन निटिंग वर्क करके उसी के ऊपर में मैं कार्विंग करने वाला पहला बंदा हूँ। सर, इसमें सिर्फ न्यूज़पेपर लगता है और उसको ज़रा सा हार्डन करने के लिए आपको कुछ, अ, वेस्ट, अ, कैलेंडर्स चिपका सकते हैं आप, और फिर बाद में इसको निटिंग कर, करते समय इस ये ज़रा सा पावरफुल हो जाता है, क्योंकि एक के बाद एक निटिंग होता है तो उसमें ज़रा सा स्ट्रेंथन हो जाता है वो। हाँ सर, सर ये एक आर्ट बनाने के लिए मेरे को तीन महीने का टाइम लगता है, क्योंकि पेपर मेरे को खुद ही बनाना है, चार्ट है ना, ये बनाने के बाद में उसको कटिंग करके मेरे को स्कल्पचर्स बनाता था मैं। अभी कार्विंग आर्ट कर रहा हूँ तो एंटायरली मैं ये कह सकता हूँ कि ये पूरा एफर्ट्स है, मेहनत है, तो तीन महीने लगते हैं सर इसको।
अय्यर इस करविंग आर्ट के लिए घर में रखी हुई चीजें जिन्हें हम बेकार समझकर फेंक देते हैं, ऐसी चीजों को लेकर अय्यर कलाएं साकार करते हैं, जिसमें पेपर की रद्दी, फेविकॉल और रंग का मुख्य रूप से उपयोग किया जाता है। सबसे पहले पेपर की पट्टी बनाई जाती है, उसके बाद उन पट्टियों को चटाई की तरह बुना जाता है और चटाई को फेविकॉल लगाकर चिपकाया जाता है, जिसके चलते इस चटाई में मजबूती आ जाती है। उस चटाई पर आकृति बनाकर करविंग आर्ट की जाती है। एक करविंग आर्ट को साकार करने के लिए कम से कम 15 दिन का समय लगता है।
सर मैं इसमें इसको एग्जीबिशन लगाता हूँ। तो मैंने 14 नवंबर 2022 को nagpur जीपीओ में पीएमजी मैडम हैं यहाँ की, post master general Shobha Madale madam के हाथ से मैंने उद्घाटन करवा के मेरा एग्जीबिशन लगाया था, जिसको उन्होंने भी बहुत सराहा। तो बेचने का तो कोई आइडिया है ही नहीं, क्योंकि मैं एक गवर्नमेंट सर्वेंट था, तो नेचुरली मेरे को कोई इनकम नहीं चाहिए था इसमें से। और फिर बाद में मैं अभी भी मैं, मैं पेंशनेबल पेंशनर हूँ और मेरे को जितना दाल रोटी के लिए लगता है उतना ज़रूर मिलता है। तो मैं I am not after money, बस इस आर्ट का प्रगति के लिए मैं आज के बच्चे लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि उन लोगों में काफ़ी कैपेबिलिटीज़ है, वो भी इंडियंस में सोचने की शक्ति बहुत है, बहुत बढ़ावा दे सकते हैं वो लोग सोचने पर। सोचने से ही कोई काम में वो सफल हो सकते हैं। और मैं पूरी ज़िंदगी भर ऑडिट डिपार्टमेंट में होने की वजह से मैं इसमें समय नहीं दे पाया। corona पीरियड था तो मैंने चालू कर दिया मेरा काम। ये सोचना पड़ा और सोचते सोचते वो डेवलप होते जाता है आपका स्किल। हाँ सर, पेंट तो एक शो के लिए मैंने पेंट लगाया है, बाकी जिसमें मैंने पेंट नहीं भी लगाया वो भी अभी तक का है, जो कि मैं 2020 मार्च जब कोविड आया था तब से ही मैंने बनाना चालू किया और मेरा पहला दूसरा आइटम सब इंटैक्ट है अभी भी। अगर देखोगे तो ये है, ये इंटैक्ट है अभी भी, ये पूरा, ये पूरा इंटैक्ट है। ये देखिए नटराज की मूर्ति इंटैक्ट है। और ये जो मैंने बनाया समय, ये समय भी इंटैक्ट है, कुछ नहीं हुआ इसको।
हाल ही में जब शंकराचार्य nagpur शहर के दौरे पर आए थे तो उन्होंने अय्यर की बनाई तिरुपति बालाजी की नक्काशी करविंग आर्ट का उद्घाटन किया। इससे उन्हें एक अनूठा अवसर भी मिला, क्योंकि स्वामी जी ने उन्हें तिरुपति के एक कॉलेज में शिक्षक के रूप में नियुक्त करने की बात कही, जहां वे छात्रों को अपनी रचनात्मक शिक्षा प्रदान करने के लिए नियमित रूप से दे। पर जानकीरमन अभी अपने कला को और बढ़ाना चाहते हैं, फिर वो युवा पीढ़ी को इस कला को सिखाने के क्लासेस लेंगे।
दिमाग में मतलब कुछ भी नहीं कर सकता था, सब लोग आइडल बैठे हुए थे, टीवी देख रहे थे, मोबाइल चलाना चल रहा था पूरे, पूरे वर्ल्ड में। ऐसे नहीं बोलूँगा कि इंडिया में ही लोग क्या करना समझ में नहीं आ रहा था। तो पेपर मैं बेचने के लिए निकाला था, तो उसका रेट में कुछ झंझट हुआ था हमारा। मार्केट रेट पंद्रह रुपया था, उसने मैं तीन रुपये में मैं लूँगा आपसे पेपर करके बोला। तो ये अनड्यू एडवांटेज है। अगर सात रुपया बोलता है, छः रुपया बोलता है, पाँच रुपया बोलता है, तो भी मेरे को ऐसा लगता है कि इसको बेच देना चाहिए, गरीब है करके। लेकिन फिर बाद में मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसको यूटिलाइज करूँ कुछ ना कुछ बनाते हुए, क्योंकि मैं बाहर तो निकल नहीं सकता था। तो पेपर कटिंग का आ, काम चालू किया, फिर बाद में उसको मोल्ड करा के मैं एक आइटम बनाया, बहुत अच्छा मोल्ड हो गया। तो सोचा कि क्यों ना मैं कुछ एनिमल्स बनाऊं मैं, तो एनिमल्स बनाया, वो भी सुपर हो गया। फिर लॉर्ड्स बनाना चालू किया, गौतम बुद्धा बनाया मैंने, फिर कलश बनाया, फिर बाद में अपना नटराज की मूर्ति बनाया। ऐसे बनाते बनाते, और सबसे ख़ास मैंने सिर्फ पंद्रह दिन में छत्रपति शिवाजी बनाया, वो भी इवनिंग मैं ऑडिट से आने के बाद ये मैंने बुल्ढाना में बनाया, होटल में बैठकर जहाँ मैं स्टे किया था। तो राजेश जी करके एक है कृष्णा होटल, उस होटल में बैठ के, सैटरडे संडे तो आना ही नहीं था nagpur, पंद्रह दिन का काम था। पंद्रह दिन में एक तरीके का स्ट्रक्चर बना लिया। तो फिर यहाँ आने के बाद में उसको पेंट किया जोड़ जाड़ के। मेरे को ग्रेट इंडियन अवार्ड मिला है 2021 का, और 2021 का ही ग्रेट वर्ल्ड अवार्ड मिला है। फिर बाद में 2022 को विजन अवार्ड मिला, और अभी 2023 को गोल्डन ईगल एक्सेलेंस अवार्ड मिलने वाला है, उसके लिए मैं नॉमिनेट हुआ हूँ। यस सर, पहले तो मैं लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में जाना चाहता हूँ, ये क्योंकि यूनिक है और ये क्रिएटिव आर्ट है, तो इस वजह से पहले स्टेप बाय स्टेप जाएंगे, पहले रणजी खेलेंगे, बाद में ऐसा है।
जानकीरमन अय्यर चाहते हैं कि इस नेटिंग करविंग आर्ट के जरिए उनका नाम देश में ही नहीं बल्कि दुनिया में भी प्रसिद्ध हो। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, INBCN NEWS, nagpur। आज के INBCN NEWS के खास कार्यक्रम में वक्त हो चला यही रुकने का। ऐसी ही विशेष प्रस्तुति के लिए आप देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।